पूरे देश के साथ ही छत्तीसगढ़ में भी करवा चौथ का त्यौहार महिलाएं बड़े धूमधाम से मनाए रही हैं। इस वक्त हम रायपुर के आनंद विहार में मौजूद हैं और देखिए यहाँ पर जो है महिलाएं लगातार त्यौहार मना रही हैं। अभी कुछ महिलाएं बैठी हुई थीं, वो बाकायदा पूजा पाठ करके अभी चली गईं। फिर जो है ये महिलाएं आई हैं, इनके बाद फिर और महिलाएं आएंगी। मतलब यहाँ पर इस जगह पर अभी जब से मैं मौजूद हूँ तब से जो है लगातार लगभग चार से पाँच सौ महिलाएं जो है आ चुकी हैं और यहाँ पर अपनी अपनी बारी से करवा चौथ का त्यौहार मना रहे हैं। ये देखिए महिलाओं ने बाकायदा इस त्यौहार के मद्देनज़र जो है श्रृंगार भी किया हुआ है। आ, बताया जाता है कि श्रृंगार का भी ये त्यौहार है और पति की लंबी उम्र के लिए जो है आ, महिलाएं त्यौहार ये रखती हैं। और ये देखिए यहाँ पे करवा जो माता है आ, उनका जो है पूजा पाठ भी किया जा रहा है। यहाँ पर आ, महिलाएं पहुँची हुई हैं। पूछते हैं महिलाओं से कि कितना महत्वपूर्ण होता है ये त्यौहार आपके लिए। ये बताइए कितना इम्पोर्टेंट होता है ये त्यौहार और कितनी तैयारियां करती हैं इसके लिए आप लोग?
हम हर साल बेसब्री से इंतज़ार करते हैं इस दिन का, ताकि पति के लंबी उम्र के साथ साथ हमें <laughs> सजने का भी मौका मिले।
हाँ देखिए सजने की बात है और साथ ही पति की लंबी उम्र के लिए भी ये लगातार कामना करती हैं। कितना इम्पोर्टेंस रहता है?
बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम हमेशा यही सोचते हैं कि जो हमारे लव्ड वंस हैं, हमारे हस्बैंड, वो हमेशा हेल्दी रहें और उनकी लाइफ हमेशा लॉन्ग रहे। तो उसके लिए हम वेट करते हैं पूरे ईयर कि एक दिन आता है, फिर हम उसमें उनके लिए हम प्रे कर सकें पूरे दिन फास्ट रख के।
तो पूरे दिन जो है निर्जला व्रत करते हैं आप लोग, उसके बाद जो है चांद देखते हैं। कितने टाइम चांद दिखेगा रायपुर में?
पता नहीं, उसका तो आज कोई आइडिया ही नहीं है। <laughs> लग नहीं रहा, लग नहीं रहा अभी एक आध डेढ़ घंटा और चांद आने वाला है।
अच्छा, मतलब इस बार पति ज़्यादा प्यार करेंगे ऐसा लग रहा है, टाइम लग रहा है। सुबह से बादल भी छाया हुआ है रायपुर में।
हाँ, वैसे वेदर चेंज नहीं होते, आज हमारी और परीक्षा ली जा रही है।
मेहंदी लगाई है हाथ में, दिखाइए ABP news के दर्शकों को। देखिए कुछ लिखी भी हैं।
दुनिया मांगे अपनी मुरादें, मैं तो मांगूं साजन, रही सलामत मेरा सजना और सजना का आंगन।
देखिए ये इस तरह से आ, महिलाओं ने जो है हाथों में मेहंदी भी लगा के रखी है। और क्या इम्पोर्टेंस रहता है त्यौहार का, कितनी तैयारियां आप लोग करते हैं इसके लिए?
ये तो बहुत इम्पोर्टेंट फेस्टिवल रहता है अपने हस्बैंड के लिए, मतलब उनकी हेल्दी लाइफ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट फेस्टिवल रहता है। हम लोग बहुत सारी मतलब शॉपिंग की तैयारियां <laughs> करते हैं कि कब आए फेस्टिवल, तो हम
गिफ्ट का भी तो इंतजार रहता होगा।
हाँ, इंतज़ार तो रहता है गिफ्ट का भी। <laughs>
ये ये बताइए आंटी कि कितना इम्पोर्टेंस होता है त्यौहार और इससे रोचक कुछ कथाएं भी हैं, क्या है ये? कि आ, ये व्रत रहने से कहीं ना कहीं पति की लंबी उम्र होती है, आप लोग निर्जला व्रत करती हैं, आप तो आ, कई सालों से करती चली आ रही होंगी।
हाँ, कई सालों से हम लोग करते हैं, हर महीने करते हैं।
साल में त्यौहार आता है और दीपावली के पहले जो है ये त्यौहार आता है, उसको लेके किस तरह की तैयारियां करती हैं?
करवा चौथ के लिए हर कोई तैयारियाँ करता है, नए-नए कपड़े खरीदते हैं, गहने खरीदते हैं, एक्साइटमेंट रहता है सबको मेहंदी लगाने का, सबको एक दूसरे को देखने का कि सब कैसे लग रहे हैं, तो उससे और अच्छे से सबको मोटिवेशन मिलता है कि नेक्स्ट होंगे।
देखिए, कंपटीशन कंपटीशन भी रहता है,
नहीं कंपटीशन नहीं रहता है। अपने पति के लिए बस हम तैयार होते हैं बस, कंपटीशन नहीं है यहाँ पे कोई।
इंतजार रहता है।
जी इंतज़ार रहता है बस।
आप क्या कहना चाहती हैं?
कुछ नहीं।
आप, आप बताइए।
बहुत इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है ये साल का सबसे एक्साइटमेंट एक्साइटेड यही होता है। हाँ।
आप, आप बताइए आंटी की आ, कुछ कथाएं होंगी इसको लेके कि जो है करवा माता का व्रत क्यों किया जाता है, क्या इम्पोर्टेंस है?
पति की लंबी उम्र के लिए ये पूजा की जाती है और साथ में करवा तो जो पूजा के लिए रखा जाता है वो मेन रहता है। करवा के बगैर पूजा नहीं होती है, करवा रखते हैं उसके बाद ही पूजा स्टार्ट होती है और पति के लिए ये सब रखते हैं फास्ट। सभी महिलाएं अच्छे से तैयार होके आती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना करते हैं।
अच्छा, और फिर चांद देखती है उसके बाद ही जो है खाना खाती
चांद देख के उसके बाद ही अर्घ दे के पति से पानी लेके उसके बाद ही छोड़ते हैं व्रत।
है। चांद को अर्घ देना पड़ता है, उसके बाद जो है आ, महिलाएं भोजन करती हैं। कितना इम्पोर्टेंस है?
बहुत इम्पोर्टेंस है। खैर आज के दिन हमको भूख प्यास नहीं लगती है, इतनी श्रद्धा रहती है माता रानी के ऊपर कि हमें भूख या प्यास लगती ही नहीं है। रात को भी ऐसे लगता है कि चांद निकलने के बाद खाना नहीं खिलाता है, बस हमारे पति की उम्र लंबी हो, यही कामना है हम।
अभी जैसे बताया जा रहा है कि एक से डेढ़ घंटे और लगेंगे चांद निकलने में, तो इंतजार कर रही है ना?
हाँ, इंतज़ार कर रहे हैं खुशी से।
देखिए, खुशी है महिलाएं कि एक घंटे नहीं वो दो घंटे तीन घंटे और इंतजार कर सकती है। अभी बादल छाए हुए हैं, चांद के लिए टाइम लगेगा।
हाँ, अभी बिल्कुल, वो तो लगेगा ही अभी। जब निकलेगा चांद, उनकी लंबी उम्र के लिए रखते हैं करवा चौथ का व्रत।
जी, कभी-कभी ऐसा भी होता होगा कि आ, आप लोग त्योहार रहती होंगी, हस्बैंड किसी काम से बाहर भी चले जाते होंगे, तो आजकल क्या करती हैं, वीडियो कॉलिंग से बात करती हैं फिर व्रत तोड़ती हैं?
वीडियो कॉलिंग से बात किया जाता है, पर मैं अपने हस्बैंड को नहीं जाने देती हूँ आज के दिन कहीं। <laughs> वो हम पूरा टाइम रहते हैं हमारे साथ।
मतलब जब त्योहार आता है उसके पहले से ही जो है आप लोगों का प्रोटोकॉल चालू हो जाता है कि जो है कहीं जाना नहीं है, सभी ऑफिस की मीटिंग सब कैंसिल है।
हाँ जी, हम पहले से ही तैयारी करते हैं इसकी और बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहती है इस त्यौहार के लिए हम लोगों को स्पेशली।
आप बताइए कुछ।
बस पति एक बार तारीफ कर लेते तो भूख प्यास सब वैसे ही मिट जाती है हमारे वो सारे दिन की।
मतलब महिलाओं को तो वैसे भी सजना अच्छा लगता है कि सजे धजे रहें, लेकिन जो है इस दिन थोड़ा और खास रूप से तैयार रहती हैं।
जी, इस दिन का हम लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते हैं और सोलह श्रृंगार करने का मौका
सोलह श्रृंगार ज़्यादा ही हो जाता है ना फिर।
आप, आप बताइए।
ये करवा चौथ का इम्पोर्टेंस बहुत है होता है हमारी लाइफ में। हम अपने हस्बैंड की लाइफ लॉन्ग के लिए ये रखते हैं और एक स्पेशल डे भी हो जाता है। वैसे हम कोई डे सेलिब्रेट नहीं करते, ये एक सेलिब्रेशन का भी मौका हो जाता है।
अच्छा, एक खास मौका मिल जाता है कि पति के लिए जो है वैलेंटाइन डे तो रहता ही है, इसके अलावा जो है ये करवा चौथ का जो व्रत होता है कि पति की लंबी उम्र रहे।
जी, जी बिल्कुल, साल भर इंतज़ार करते हैं कि ये त्योहार कब आएगा, कब हम तैयार होंगे, कब हम फास्ट रखेंगे और उनकी लंबी उम्र के लिए कहा जाए तो कब चाँद निकलेगा, हम पूजा करेंगे। बहुत ही एक्साइटमेंट रहता है और कब तैयार अच्छे से <laughs> उनके लिए हुआ जाएगा।
देखिए, महिलाओं ने बाकायदा जो है थालियां भी सजा रखी है और यहाँ लगातार जो है आ, माता का पूजा पाठ भी की जा रही है यहाँ माता की। और महिलाएं जो है छत्तीसगढ़ में बड़े धूमधाम से इस त्यौहार को मना रही हैं। इसके अलावा पूरे देश में ये त्यौहार मनाया जा रहा है। करवा चौथ का पति की लंबी उम्र के लिए जो है ये त्यौहार मनाया जाता है। कितनी खुशी होती है ये त्यौहार आने वाला रहता है।
मैं बहुत एक्साइटेड रहती हूँ इस चीज़ इस दिन के लिए मैं बहुत ज़्यादा इंतज़ार करती हूँ कि हमारा हस्बैंड हमारे साथ रहे, केयर करे, प्लस हमारे सुबह से लेकर शाम तक रहे हमारे साथ। बस मुझे बहुत अच्छा लगता है इस दिन के लिए।
तैयार होके भी आई हैं, बाकायदा मेहंदी भी लगी हुई है।
जी, यहाँ पे लिखा हुआ भी है लव you जानू।
देखिए, अलग अलग स्टाइल से सबने अपने पति के लिए कुछ ना कुछ लिखा है, मेहंदी भी लगाई हुई है।
जी।
कितना इंपॉर्टेंस रहता है?
बहुत इम्पोर्टेंस है क्योंकि मैं रखती हूँ उनके लिए तो वो भी मेरे लिए रखते हैं।
अच्छा, ये तो नई बात कह रही हैं आप।
<laughs> नहीं, नहीं, हर साल रखते हैं, जब से मैरिज करके आई हूँ तब से वो रखते हैं।
अच्छा, कितने साल हो गए शादी के आपके?
20 इयर्स हो गए।
अच्छा, 20 सालों से, मतलब स्वेच्छा से रहते हैं कि दबाव रहता है कि पत्नी अगर मेरे लिए व्रत रख रही है तो?
जी। नहीं, नहीं सोचा नहीं, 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 कोई कोई दबाव मुझे पता नहीं था मुझे पता नहीं था, बाद में मुझे पता पड़ा कि ये भी रखते हैं करके, 2 साल तो निकल गए ऐसे उसके बाद मुझे पता पड़ा, लेकिन ये सिर्फ़ जल वगैरह लेते हैं, मैं जल वगैरह नहीं लेती हूँ, ऐसे।
तो इससे तो कहीं ना कहीं पति पत्नी का प्यार बढ़ जाता होगा कि अगर पत्नी व्रत है तो पति भी व्रत रख रहे हैं।
बढ़ जाता है बढ़ जाता है। जी, जी, वो वो बताते हैं कि हम कितना आपके लिए भी सैक्रिफाइस कर सकते हैं, आप करती हैं तो हम भी करते हैं आपके लिए सैक्रिफाइस।
देखिए, नई नई चीज़ें जो है पता चल रही हैं कि यहाँ पर जो है पत्नियां तो व्रत रखती ही हैं, इसके अलावा जो है पति भी जो है पत्नियों के लिए व्रत रख लेते हैं और बताते हैं कि पत्नियां प्यार करती हैं तो पति भी उनसे जो है मोहब्बत करते हैं। कैसे देखती हैं इस व्रत को?
छन्नी में देखते हैं पहले सूरज को, फिर अपने पति देव को देखते हैं, फिर उसको चंद्रमा को मतलब कच्चे दूध और उसमें हमारे एक ये प्रसाद रहता है काले हाँ, चांद को अर्घ देते हैं इस काले तिल और इससे फिर पाँव पड़ के उनसे जल लेके हाथ से अपने पति देव के हाथ से जल पीते हैं।
हाँ, चांद को अर्घ देती हैं। आप कुछ बोलना चाह रही हैं?
नहीं, मैं इनको कह रही हूँ कि आप थोड़ा स्पीड बोलिए, सबकी चाहना है कि आपका सुने, आप क्या कह रहे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, बताइए बताइए।
अब मेरे को चौंतीस साल हो गए हैं और मैं बताई ना, छन्नी में चांद देख के फिर पति देव का मुखड़ा देख के फिर उसमें अर्घ देते हैं चांद को, कच्चे दूध और ये प्रसाद हमारा मेन रहता है, काला तिल और ये भोरी।
हाँ हाँ, देखिए, दिखाओ होरीलाल की, देखिए सभी महिलाओं ने बाकायदा जो है प्रसाद भी ले रखा है, थाली भी सजा के रखी है, यहाँ भी देखिए। और बाकायदा जो है ये सुबह से ही व्रत रखे रहती हैं, निर्जला व्रत रखती हैं ताकि पति की लंबी उम्र बनी रहे। और इस तरह से जो है करवा जो माता है उनकी यहाँ पर पूजा की जाती है और फिर उसके बाद जो है जब चांद दिखता है उसके बाद जो है ये लोग जो है अपना व्रत तोड़ती हैं। तो इस तरह से पूरे देश के साथ ही छत्तीसगढ़ में भी करवा चौथ का जो त्यौहार है वो बड़े हर्षोल्लास और धूमधाम से महिलाएं मनाती हैं ताकि उनके पति की उम्र लंबी रहे। कैमरा पर्सन होरीलाल के साथ जयप्रकाश त्रिपाठी, ABP news, रायपुर।